हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखेंगे कि अपनी प्योर Miniclip account को Facebook से कैसे अटैच किया जाएगा। इसके लिए सबसे पहले हमारे पास मोबाइल में Facebook एप्लीकेशन इंस्टॉल होनी चाहिए और इसमें हम अपना एक Facebook अकाउंट क्रिएट कर लेंगे। अगर आपके पास पहले से क्रिएट है तो कोई बात नहीं, आप उसी को यूज़ कर सकते हैं। एक बात यहाँ पर ध्यान रखने वाली ये है कि आप अगर नया Facebook अकाउंट क्रिएट करते हैं तो उसमें अगले आठ या दस घंटे तक आप कोई भी eight ball pool account add नहीं कर सकते हैं। आठ या दस घंटे बाद ही उसे आप अटैच कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैंने ये अपना नया Facebook अकाउंट क्रिएट कर लिया है और इसको बने हुए लगभग चौबीस घंटे से ज़्यादा टाइम हो चुका है। अब मैं इसमें अपनी प्रोफाइल पिक्चर भी ऐड कर लेता हूँ। आप अपनी गैलरी से आपको जो मन चाहे वो प्रोफाइल पिक्चर ऐड कर सकते हैं। यही प्रोफाइल पिक्चर आपके गेम में भी डिस्प्ले होगी और आपकी Facebook आईडी पे जो नाम होगा वही गेम की आईडी में भी डिस्प्ले होगा। तो ये मेरी प्रोफाइल पिक्चर ऐड हो चुकी है और इसमें आगे की जो सेटिंग्स हैं वो आप अपने हिसाब से कर लेना। तो इस तरह से मेरा Facebook account up to date हो चुका है। अब इस आईडी को Facebook पे लॉगिन रहने देना है और एप्लीकेशन को मिनिमाइज़ कर देंगे। अब अपना 8 Ball Pool गेम खोलकर उसमें वो वाली आईडी लॉगिन कर लेना है जिसे हमें इस Facebook से अटैच करना है। तो ये मेरी प्योर Miniclip आईडी लॉगिन हो रही है। यहाँ पर आप इसकी यूनिक आईडी चेक कर सकते हैं और मेरे पास जो एसेट्स हैं, सरप्राइज बॉक्सेस, उनकी क्वांटिटी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसको हम दो जगह से Facebook से अटैच कर सकते हैं। एक तो सेटिंग्स में ये वाला ऑप्शन और गिफ्ट वाले सेक्शन में भी अगर आप क्लिक करेंगे ये इंटरफेस आ जाएगा। तो मैं सेटिंग वाले ऑप्शन से कनेक्ट करता हूँ। यहाँ पर एक कंफर्मेशन मांगेगा कि आप जिस Facebook से अटैच करना चाह रहे हैं क्या ये वही वाली Facebook है। तो कंटिन्यू एज आपका जो भी नाम है उस पर क्लिक कर देंगे। आपको तुरंत पाँच कैश का रिवार्ड भी मिल जाएगा। Facebook से अटैच होने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर आपका नाम आ चुका है और यहाँ पर Facebook वाले सेक्शन में लॉग्ड इन दिखा रहा है। मेरे एसेट्स चेक कर लीजिए, सारे बॉक्सेस वगैरह वही हैं। यहाँ पर नाम मेरा आ चुका है Facebook वाला। अब यहाँ से आप अपना नया नाम लिख सकते हैं। पहली बार FREE है और दूसरी बार में पचास कैश लगता है। तो ये जो मेरा प्रोफाइल पिक्चर लगा हुआ था वो मैंने Miniclip से लगाया था और अब मैं Facebook वाला प्रोफाइल पिक्चर लगा लेता हूँ। तो इस तरह से आप काम करेंगे तो आपका Miniclip account Facebook में कन्वर्ट हो जाएगा और आप आगे से इसे Facebook से ही लॉगिन कर पाएंगे। लॉगिन विद Miniclip से इसका एक्सेस ख़त्म हो जाएगा। उम्मीद है आज की वीडियो आपके कीमती Miniclip account को बचाने में कामयाब हो जाएगी। इसी तरह की यूज़फुल वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें। जाते जाते इस वीडियो को लाइक करें, अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में इसका लिंक शेयर करें। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।